तो इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप लोग C.A. का एक्जाम January 2025 में देने वाले हो, ध्यान से बाते को सुन लिजेगा, registration करने का, चाहिए C.A. Intermediate का बात किया जाए, या C.A. Foundation January 2025 का, last date जा चुका है, अब registration C.A. Intermediate September 2025 का start है, और C.A. Foundation June 2025 का start है, I hope कि आपका doubt क्लियर हो रहा होगा, अब बात कर लेते हैं, C.A. Intermediate and C.A. Foundation September 2024 के बाद, सिधा का सिधा एक्जाम हो रहा है, January 2025 में, November 2024 में, नहीं C.A. Foundation का एक्जाम हो रहा है, नहीं C.A. Intermediate का, I hope कि आपका doubt क्लियर हो रहा होगा, C.A. Foundation January 2025 का, रेजिस्टेशन करने का आखरी डेट क्या था, 1 September 2024, यानि कि 1 September 2024 तक, जो भी बच्चे रेजिस्टेशन कर दी हैं, वो लोग C.A. Foundation January 2025 के एक्जाम में IPR कर सकते हैं, ऐसा हो सकता है, 1 September या इससे पहले तक आप रेजिस्टेशन किये होंगे, आपका रेजिस्टेशन कंफॉर्म का मेल मैसेज नहीं आया होगा, C.A. Foundation January 2025 का, कोई बात नहीं है, थोड़ा सा इंतिजार करो, SSP पोर्टल पे लोग इन करके चेक करना है, क्या एप्लिकेशन सब्मिटेट या इन प्रोग्रेस हो कर रहा है, देन इंतिजार करना है, अगर रिजेक्ट हो गया है, देन उसको पेंडिंग एप्लिकेशन में जा करके सही करना है, रही बात C.A. Intermediate January 2025 का, रेजिस्टेशन करने का आखरीट एक में 2024 था, जो बच्चे एक में 2024 तक रेजिस्टेशन किये हैं, वही बच्चे एप्यर कर सकते हैं, C.A. Intermediate January 2025 का एक्जाम में, इसके अलावा एक में 2024 से पहले, या नहीं तो रीपीटर होंगे, वो लोग भी एप्यर कर सकते हैं, इसी तरीके से C.A. Foundation January 2025 का, रेजिस्टेशन करने का आखरी एक सेप्टेंबर 2024 था, तो एक सेप्टेंबर 2024 तक, जो बच्चे Foundation कोर्च में रेजिस्टेशन किया होंगे, या इससे पहले, या नहीं तो रीपीटर होंगे, वो लोग C.A. Foundation January 2025 के एक्जाम में एप्यर कर सकते हैं, सिलेवस में कुछ भी चेंजेज नहीं हैं, नहीं C.A. Foundation के, नहीं C.A. Intermediate के, डाउट किलियर हो रहा होगा, तो कॉमेंट बॉक्स में थैंक्यू लिखेगा, अब रेजिस्टेशन प्रोसेस, फाउंडेशन और इंटर्मिडियेट का तो समाप्त हो चुका, अब स्टार्ट होने वाला एक्जाम फॉर्म, एक्जाम फॉर्म कबसे स्टार्ट होने वाला है, तो टेंटेटिब बन रहा है कि, नॉमबर के मंद में C.A. Foundation हो और C.A. Intermediate, जैन्वेरी दो हजार पचीस का, एक्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो सकता है, आपके मन में डाउट आ सकता है, कैसे एक्जाम फॉर्म फिल करना C.A. Foundation जैन्वेरी दो हजार पचीस का, तो मैं डिटेल वीडियो लाऊंगा, उसको देखके ही बच्चों आप लोग एक्जाम फॉर्म फिल कीजिएगा, अगर बिना देखे एक्जाम फॉर्म फिल करते हो, मेरे हिसाब से 11-12 जैन्वेरी से स्टार्ट हो सकता है, और intermediate का exam कबसे start हो सकता है 11-12 January 2025 से लेकिन बच्चों आपको ऐसा नहीं सोचना है 11-12 आपको सोचना है 1 January 2025 से exam start हो रहा है और 10-11 दिन extra समय मिल जाता है तो उसका हम लोग benefit उठाएंगे आई होप कि आपका doubt क्लियर हो गया यह भी बता दिये exam कबसे start होने वाला है यह भी बता दिये exam form फिलिग इस बात पे तो वीडियो को like कर दीजिए और हाँ वीडियो को share कीजिए चैनल पे नए हो तो प्लीज बच्चों subscribe कीजिए जैसे ही official date आएगा charter studies सबसे पहले वीडियो बना करके अपडेट कर देगा चैनल पे नए हो subscribe कीजिए इसके अलाबा जैसे ही exam window open होगा charter studies exam form फिल कैसे करना detail वीडियो ला देगा तो प्लीज बच्चों channel पे नए हो subscribe कीजिए गा और हाँ इसके अलाबा charter studies का टेलीग्राम चैनल को जरूर जोइन कर लीजिएगा टेलीग्राम पे सर्च करना है charter studies और जरूर जोइन कर लीजिएगा साथ में charter studies के whatsapp चैनल को भी जरूर जोइन कीजिएगा क्योंकि official notification आएगा तो PDF यही दोनों जगह पे मैं share करूँगा तो जोइन ज इन्स्टाग्राम पे मुझे message कर सकते हो charter studies सर्च किजिए इन्स्टाग्राम पे और मुझे message कर सकते हो जो भी doubt होगा मैं सारे बच्चों का reply करता हूं और हाँ students last में छोटा सा request करेंगे चैनल पे नए हो तो subscribe जरूर कीजिएगा क्योंकि हम लोगों का family member 3,000,000,000 complete होने वाला जल्द से जल्द charter studies पे 3,000,000,000 complete हो जाएगा प्लीज वच्चों subscribe जोड कीजिएगा मिलते है next video में